हलो फ्रेंज आपका स्वागत है हमारे चैनल मिस्ट्री एंड फैक्ट्स में और फ्रेंज स्टार्ट करने से पहले सब सब्सक्राइब बटन और बेल आइकॉन को दबाना ना भूले आज हम आपको दुनिया की ऐसी चोरियों के बारे में बताएंगे यह चोरिया दुनिया की सबसे शातिर चोरिया मानी जाती है जिनने पूरी योजना के साथ अंजाम दिया गया था नमबो वान्स हैरी कुंस्टन रॉबरी साल 2007 में पैरिस के एक जोईलरी शोरूम में चार चोरों ने महिला भेज धारन करके बैंक में गुस गए और हत्यारों के बल पर सभी लोगों को एक कोने में कर दिया इतने बागी दो चोरों ने लगभग 650 करोड के जवाहरत बैग में भरे और चारों रफू चकर हो लिए जब चार साल बाद इन चोरों को पकड़ा गया तो इनके पास केवल 150 करोड के जवाहरत ही बरामद हो पाए नमबर टू दे ग्रेट ट्राक रॉबरी ये चोरी सन 1963 में घटे थी जिसे पंधरा चोरों ने मिलकर अंजाम दिया था चोरों ने सबसे पहले ट्रेन को नकली शीगनल दिखा कर रोक लिया और फिर उस पर जबरन कबजा भी जमा लिया जिसके बाद वेट ट्रेन में मौजूद 200 करोड रुपे लेकर 9 तो 11 हो गए कही सालों के मुश्कत के बाद पुलिस ने फिंगर प्रिंटर के जरीए चोरों को पकड़ तो लिया लेकिन उनके पास कोई पैसा नहीं बचा था बगदाद साल 2003 में इराक की राजधानी बगदाद के एक बैंक में सबसे बड़ी चोरी को अंजाम दिया गया था कहा जाता है कि अमेरिकी आर्मी के इराक पर हमला करने से पहले खुद सद्दाम ने बैंक को एक नोट लिखा था जिसमें बैंक की पती जोरी में रखी सारी रकम सद्दाम के बेटे कुजे के हमाले करने को कहा गया था दुनिया की इस सबसे बड़ी चोरी में बैंक से 920 मिलियन पाउंड करीब 6,000 करोड रुपे लूट लिए गए थे नमब फोर्ड बार्को सेंट्रल बैंक फोर्टाले जब ब्राजील साल 2005 में इससे अंजाम देने के लिए चोरों ने ब्राजील के फोर्टलेंजा शेहर के बिचों बीच बैंक के पास एक जमीन खरीदी और वे खुदाई शुरू कर घास और पेड़ पौधों का उत्पाद कर उसे बेचने लगे इसके बाद चोरी के लिए पूरे गैंक ने तीम महीने तक बैंक के नीचे खुदाई की छुटी के अगले दिन जब सो मार सुबे बैंक खुला तो पता चला कि चोरों ने अपनी खरीदी हुई जमीन से बैंक तक 88 मीटर की एक सुरंग खोद लखी थी जहां से वे 450 करोड रुपे लेकर फरार हो गए जब इन चोरों को पकड़ा गया तो इनके पास फुटी कौड भी नहीं बची थी नमबर 5 नॉर्टन बैंक रॉबरी साल 2004 में नॉर्टन आई लैंड में बेलफस्ट शहर के एक बैंक में 320 करोड रुपे की चोरी हो गई उन्होंने बैंक रॉबरी में चोरों का साथ नहीं दिया तो वे उनके परिवार वालों को मार देंगे और फिर चोरी वाले दिन इन बैंक करमचारियों को बैंक में देर तक रुकने के लिए कहा गया और तभी यह चोर बैंक का सारा पैसा चरा ले गए